सभी को मेरा नमस्कार। मैं Rohit Mahajan आज आपके सामने uwin portal के रिलेटेड एक Training Session रखने जा रहा हूँ, ठीक है, जिसमें हम डिस्कस करेंगे Medical officer का या फिर सीसीपी हैंडलर का क्या रोल होगा और वो क्या काम करेंगे, vaccinator, health worker, CHOs live session कैसे स्टार्ट करेंगे, ठीक है, और वहाँ पर उनका क्या रोल होगा, कैसे कैसे वो बच्चों को वैक्सीनेट करेंगे, WARD SISTER यानी कि या STAFF NURSE डिलीवरी पॉइंट में उनका क्या रोल होगा, कैसे वो एंट्री करेंगे, आशा कार्यकर्ता, आशा वर्कर्स का क्या रोल होगा, कैसे वो पोर्टल चलाएंगी, कैसे वो कार्य करेंगी। तो मैं एक ऑल इन वन वीडियो लेके आ रहा हूँ, एक वीडियो में हर प्रोसेस आपको अच्छे से समझाऊंगा, ठीक है। तो मैं Rohit Mahajan आपका स्वागत करता हूँ uwin portal की इस वीडियो में। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम Medical officer और सीसीपी हैंडलर कैसे कार्य करेंगे। तो चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है जिन्होंने नहीं किया, वीडियो को लाइक करना है और हर एक जिन जो भी uwin से रिलेटेड है हर एक पर्सन के साथ वीडियो को शेयर भी करना है, चाहे वो Medical officer हो, Vaccinator हो, Health worker हो, CHO हो, WARD SISTER हो, STAFF NURSE हो या आशा कार्यकर्ता हो। देखिए, सबसे पहले अगर मैं बात करूं, आपको ये तीन लिंक्स का पता होना चाहिए। तो पहला लिंक है किसके लिए, ये एडमिन पोर्टल, यानी कि आपके ब्लॉक का कार्य कहाँ पे होगा, पहले लिंक से, ठीक है। उसके बाद जो आपके एमओ इंचार्ज या फिर सीसीपी इंचार्ज, जिनको हेल्थ फैसिलिटी मैनेजर बोलते हैं, ठीक है, या फिर सीसीपी हैंडलर, वो कार्य किस यूआरएल पे करेंगे, पहले यूआरएल पे। डिस्क्रिप्शन में इन तीनों यूआरएल का लिंक मैं दे दूंगा, साथ में ऐप का लिंक भी दे दूंगा, ठीक है, वहाँ से आपने डाउनलोड कर लेनी है। डिस्क्रिप्शन में वीडियो के नीचे आप देखना, कमेंट जहाँ करते हैं उसके नीचे होगा डिस्क्रिप्शन, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो पहले लिंक का कार्य किस किस का है, Medical officer, CCP हैंडलर, ठीक है। तो पहला प्रोसेस वो कंप्लीट करेंगे। उसके बाद जो सेकंड लिंक है, लिंक ऑब्लिक ऐप, इस लिंक से आप ओपन भी कर पाएंगे डायरेक्ट गूगल क्रोम में जाके, ठीक है, या मोजिला में जाके। और सेकंड एक ऐप का लिंक भी मैं दे दूंगा, वो ऐप डाउनलोड करके भी आप जो काम इस लिंक में होता है सेम काम आपने उस ऐप में करना है। तो यानी कि ये ऐप किस किस के लिए है, Health worker, Vaccinator और आशा वर्कर, ये तीनों जो है वो इस ऐप में कार्य करेंगे, ठीक है।
या फिर कोई सुपरवाइज़र अगर वो Vaccinator है, ठीक है, Vaccinator की पोस्ट पे कोई भी है ना जो टीका लगा रहा है, वो सेकंड वाले लिंक पे काम करेंगे। और थर्ड है, अगर कोई डायरेक्ट सेल्फ रजिस्ट्रेशन कराना चाहता है, यानी कि जो छोटा बच्चा के जो पेरेंट्स है, जो गार्डियन है, ठीक है, अगर वो सेशन में आने से पहले अपनी रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, ठीक है, तो वो घर से ये रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो थर्ड लिंक है उनके लिए, ठीक है। तो सबसे पहले आपको लिंक्स का पता होना ज़रूरी है कि आपने कार्य करना कहाँ पे है। तो ये लिंक का ध्यान रखिएगा, डिस्क्रिप्शन से आप इनको कॉपी कर सकते हैं। तो एक चीज़ को और ध्यान रखना है, अगर आप ऐप में लॉगिन कर रहे हैं फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप मोजिला में या फिर गूगल क्रोम में कार्य कर रहे हैं, ठीक है, तो उसके लिए आपको कुछ सेटिंग भी करनी पड़ेगी। देखिए, अगर मैं गूगल क्रोम पे गया, ठीक है, तो गूगल क्रोम में जाके आपको ये तीन बिंदियाँ दिख रही हैं। अगर आपने ये लिंक से काम करना है तो आपने ये राइट हैंड साइड देखिए, आपको तीन बिंदियाँ दिख रही होंगी जो मैंने सर्कल कर दी हैं। सबसे पहले हमने इस तीन बिंदियों पे क्लिक करना है, ठीक है। जब आप इन तीन बिंदियों पे क्लिक करेंगे आपके पास कुछ ऐसी ऑप्शन आएंगी। तो आपने ये डेस्कटॉप साइट दिख रहा है आपको, डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करना है ताकि आपको कंप्यूटर का व्यू मोबाइल में दिखे। और डेस्कटॉप साइट जब आप कर देते हैं, इससे आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं आती है। मान लो आपका ऐप नहीं चल रहा, ऐप में कोई दिक्कत होगी तो आप साइट पे जाके लॉगिन कर लीजिए और डेस्कटॉप साइट करेंगे, आपको एक एक चीज़ बड़े अच्छे से दिखेगी, जूम जूम करके आप देख सकते हो और अच्छे से कार्य कर सकते हो, यहाँ कोई दिक्कत नहीं आती कभी भी, ठीक है। तो जब आपने गूगल क्रोम पे लॉगिन करना है तो आपने ये सेटिंग जरूर करनी है, तीन बिंदुओं पे क्लिक करके डेस्कटॉप साइट पे क्लिक करना है और उसके बाद आपने लॉगिन करना है, आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो ये कुछ टेक्निकल वर्क था, ठीक है, जिसके बारे में नॉलेज अगर आपको नहीं है तो आपको कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए ऑल इन वन वीडियो में मैं हर एक चीज़ डिस्कस कर रहा हूँ ताकि आपको दिक्कत ही कोई ना आए ना। तो जब आप साइट में, अगर हम एडमिन सबसे पहले शुरू करेंगे एमओ और सीसीपी हैंडलर, यानी कि मेडिकल ऑफिसर और सीसीपी हैंडलर का काम, ठीक है, उन्होंने लॉगिन करना है, उनके लिए ऐप नहीं है, उन्होंने साइट पे जाके लॉगिन करना है, ठीक है। uwin admin dot M O F W dot government dot in पर जब लॉगिन करेंगे तो ये आ जाएगा आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, जो आपके ब्लॉक से नंबर आपका रजिस्टर है, सबसे पहले आपने यहाँ पे डालना है। फिर आपका जो बाय डिफ़ॉल्ट पासवर्ड होगा, कोविन में ओ छोटा at the rate one two three, आपने यहाँ पे सबसे पहले वो डालना है। तो ये हम देख पा रहे हैं, ये पासवर्ड होगा आपका बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है। अगर आपका बाय डिफ़ॉल्ट से नहीं खुल रहा, ठीक है, तो आप अपने ब्लॉक में संपर्क कर सकते हैं। तो उनको कहना है कि जो तीन बिंदियाँ बनी होती हैं जहाँ पे उन्होंने आपको रजिस्टर किया है, वहाँ पे क्लिक करके सेट एज डिफ़ॉल्ट पासवर्ड पे क्लिक करना है, तभी आप बाय डिफ़ॉल्ट पासवर्ड यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही आप बाय डिफ़ॉल्ट पासवर्ड लॉगिन करेंगे तो आपको पासवर्ड रीसेट करने की ऑप्शन आएगी। तो सबसे पहले आपने ये लिखना है CoWIN at the rate one two three. उसके बाद आप कुछ भी अपना पासवर्ड दे सकते हैं, जैसे यू बड़ा uwin at the rate one two three करके दे दीजिए, ठीक है। ये सारा कैप्स में भी दे सकते हैं, वो आपकी अपनी मर्जी है। तो आपने सबसे पहले अपना पासवर्ड रीसेट करना है, ठीक है। तो इसके बाद आपको पासवर्ड रीसेट करना पड़ेगा, तो उसके बाद फिर से आपको लॉगिन करना पड़ना। जैसे ही आप एमओ इंचार्ज या सीसीपी लॉगिन करेंगे, आपके सामने ये सिनेरियो खुल के आ जाएगा, ठीक है, जिसमें आएगा UIP reports, add sub centre, UIP vaccination session site, staff और सेशन स्टेटस। तो आपका सबसे पहले कार्य क्या होगा, सबसे पहले आपने सब सेंटर ऐड करना है, ठीक है। सब सेंटर आपका अकॉर्डिंग टू HIMS जो नाम होगा वही आपने सब सेंटर का नाम देना है। आप अपने ब्लॉक में कंफर्म कर सकते हैं कि HIMS में, ठीक है, HMIS एक सॉफ्टवेयर होता है जो, ठीक है, उसमें आपके सब सेंटर का नाम क्या क्या है, सेम स्पेलिंग और सेम जैसे आपने लिखना है। मान लो अगर मैं फॉर एग्जांपल लेता हूँ ज्वाला जी, अगर मान लो लिखा है ज्वाला जी CH, तो आपने same as it is Jwala ji CH ही लिखना है, ठीक है। तो सबसे पहले आप कंफर्म करना पड़ना है ब्लॉक से कि हमारे सब सेंटर का नाम क्या लिखा है, ठीक है। उसके बाद आपने एक निन आईडी होती है हर सब सेंटर की, हर फैसिलिटी की एक निन आईडी होती है, ठीक है, तो वो भी आपने कंफर्म कर लेनी है, निन आईडी जो भी होगी। और निन आईडी लेने के बाद उसके बाद आपने एक HFR ID भी होती है, निन नंबर और HFR ID हर फैसिलिटी की होती है, वो भी आपने अपने पास लेके रख लेनी है। जब ये दो चीज़ें आपके पास होगी, ठीक है, तो सबसे पहले आपने क्या काम करना है, सब सेंटर ऐड करना है, ठीक, जितने भी सब सेंटर आपने वो ऐड कर देने हैं। उसके बाद UIP vaccination site, यानी कि एक सब सेंटर के अंदर मान लो आपके तीन सेशन लगते हैं, एक स्कूल में लगता है, एक आंगनबाड़ी में लगता है, ठीक है, और एक किसी अदर जगह पे लगता है, ठीक है, वो तीनों आपने vaccination Session में साइट में ऐड करने हैं। एक होता है सब सेंटर, ठीक है, और एक होता है vaccination Session साइट, जहाँ जहाँ आप उस सब सेंटर के अंडर vaccination का सेशन लगा रहे हो, ठीक है। और थर्ड काम आपने क्या करना है, स्टाफ ऐड करना है। जब स्टाफ ऐड हो जाएगा उसके बाद आपने सेशन क्रिएट करने हैं, कहाँ जाके, UIP vaccination Session साइट में जाके, जो साइट होगी उस पर डबल क्लिक करना है आपने, और वहाँ पर राइट हैंड साइड में आपको ऑप्शन आ जाएगी कि आपने जो है क्या टाइमिंग देनी है, ठीक है, वो मैं आगे बताता हूँ आपको। तो वहाँ पे आपने जाके सेशन क्रिएट करना है, ठीक है। सबसे पहला प्रोसेस है आपका सब सेंटर ऐड करना, ये वन टाइम प्रोसेस है, सब सेंटर और सेशन साइट ऐड करना और स्टाफ ऐड करना। जब एक बार आप ये कर लेंगे उसके बाद आपका एक ही काम रहेगा सीसीपी हैंडलर्स और मेडिकल ऑफिसर्स का, कि उन्होंने सिर्फ नेक्स्ट तीन महीने के सेशन जो है साइट में ऐड कर देने हैं, ठीक है, वो उनको करने ही पड़ेंगे। और जो डिलीवरी पॉइंट होगा वहाँ पे ऑन the spot होगा, उन वहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है।
तो अब चलते हैं पहले प्रोसेस में, हमने सब सेंटर पे क्लिक कर लेना है। अब राइट हैंड साइड में ना यहाँ पे आपको ऐड सब सेंटर की ऑप्शन दी होगी, तो वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये फिर ऐसा सिनेरियो आएगा, ऐड सब सेंटर पे आ जाएगा। तो सबसे पहले आपने सब सेंटर का नाम लिखना है अकॉर्डिंग टू HMIS, ठीक है। फिर सब सेंटर की टाइप लिख देनी है कि गवर्नमेंट है कि प्राइवेट है ना, तो सारे गवर्नमेंट ही होते हैं। उसके बाद आपने क्या करना है, कैटेगरी लिख देनी है। उसके बाद आपने नी नंबर ले लेना है, वो लिख देना है। देन आपने एड्रेस लिख देना है BPU तहसील करके, ठीक है। उसके बाद आपने गूगल में जाना है, ठीक है। यहाँ पे स्टेट और डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद आपने गूगल में जाना है, वहाँ पे आपको लैंगिट्यूड और लैटिट्यूड की ऑप्शन होती है ना, आपने जब वो गूगल से चेक कर लेना है। तो सब डिस्ट्रिक्ट और पिन कोड डालने के बाद आपने जो आपका CCP point है, ठीक है, वो आपने यहाँ पे ऑटोमेटिकली ब्लॉक से काम हो चुका होगा, तो आपने यहाँ पे सेलेक्ट करना है, जो भी आप CCP आपके अंडर आता है वो सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद LGD code, ठीक है, सब सेंटर वालों से आपने कंफर्म कर लेने हैं कि उनके पास हेल्थ विलेज हैं या LGD village है, इन दोनों में आपने चेक कर लेने हैं। यहाँ पे आपको ऑलरेडी शो हो रहे होंगे विलेज के नाम, वो यहाँ पे आपने ऐड करने हैं। अगर आपका अर्बन एरिया तो LGD ward की ऑप्शन होगी, है ना, ये वाली, तो इसमें आपने ऐड करने हैं। अब हेल्थ विलेज और LGD ward या हेल्थ वार्ड, इन दोनों में शो करेंगे हेल्थ वार्ड, ठीक है। उसके बाद सब सेंटर कोई भी डिलीवरी पॉइंट नहीं होता, तो यहाँ पे हमेशा नो ही करनी है आपने, ठीक है। और मैंने आपको पहले बता दिया लैंगिट्यूड और लैटिट्यूड। अब जैसे मान लो मैं ज्वाली एरिया का हूँ, ठीक है, या मैं ज्वाला जी का हूँ, तो मेरे को गूगल पे जाना है, तो वहाँ पे लिखना है हिमाचल प्रदेश ज्वाली सिविल हॉस्पिटल या फिर ज्वालाजी सिविल हॉस्पिटल का लैंगिट्यूड और लैटिट्यूड, तो आप सर्च करेंगे तो आपके पास आ जाएगा। जैसे थर्टी वन पॉइंट समथिंग या सेवेंटी टू पॉइंट समथिंग कुछ ऐसे होगा। आपने सिर्फ चार डिजिट ही लिखने हैं ना, तो जब ये लिखेंगे उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद ऐसे ऐसे करके आपको जो है विलेज, जैसे ही आप विलेज ऐड कर दोगे ना, तो बस एक चीज़ का ध्यान है, यहाँ शो मोर विलेज हेल्थ पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे क्लिक करके आप चेक कर सकते हो कि विलेज आपके सारे ऐड हो चुके हैं कि नहीं। अगर वार्ड है तो आप यहाँ पे क्लिक करके चेक कर सकते हो कि सारे वार्ड आपके ऐड हो चुके हैं कि नहीं, ठीक है। तो डिलीवरी पॉइंट नो आना और लैंगिट्यूड लैटिट्यूड आप रैंडमली गूगल से सर्च करके यहाँ पे भर सकते हैं। फिर आपने नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जब आप शो मोर हेल्थ विलेज पे क्लिक करोगे तो आपके पास कुछ ऐसा सिनेरियो आ जाएगा सामने, ठीक है। जैसे मैंने इस सब सेंटर के अंडर जो विलेज ऐड किए मैंने वहाँ पे क्लिक कर दिया और हम देख सकते हैं कि सारे विलेज चेक कर सकते हैं, क्रॉस वेरीफाई कर सकते हैं कि हो गए कि नहीं। और एक चीज़ याद रखिए, हेल्थ विलेज क्रॉस वेरीफाई आपने करने हैं सबसे पहले सब सेंटर जब ऐड कर रहे हो वहाँ पे, और सेकंड टाइम जब आप सेशन साइट ऐड कर रहे हो वहाँ पे भी हेल्थ विलेज चेक करने हैं। अगर आपका कोई विलेज शो नहीं हो रहा तो इसका मतलब या तो आपने सब सेंटर में मिस किया है या तो आपने सेशन साइट पे मिस किया है। अगर सब सेंटर में है तो सेशन साइट खोल के देखिए वहाँ पे मिस होगा, इसलिए विलेज शो नहीं हो रहा है, ठीक है। उसके बाद आपने HFR number यहाँ पे डालना है, ठीक है। उसके बाद आप Skip and update sub centre भी कर सकते हो और ऑथेंटिकेशन विदाउट ओटीपी भी कर सकते हो, ठीक है। जैसे आपको ठीक लगे, स्किप एंड अपडेट सेंटर भी आप कर सकते हो। तो बस उसके बाद सबमिट करके आपके पास जो है ये सिनेरियो आ जाएगा, आपकी जो है एक vaccination साइट जो है वो ऐड, एक सब सेंटर आपका ऐड हो जाएगा। तो आप चेक कर सकते हो गवर्नमेंट, प्राइवेट, ठीक है, इनएक्टिव। यहाँ पे ऐड सब सेंटर की ऑप्शन भी दिख रही होगी, नीचे आपको सब सेंटर का नाम आ जाएगा जो भी आपने ऐड किया होगा। तो ये था सब सेंटर ऐड करने का पहला प्रोसेस, ठीक है। अब आप नेक्स्ट प्रोसेस करने जा रहे हैं। आपने सबसे पहले क्या कर दिया, सब सेंटर ऐड कर दिया। उसके बाद आपने क्या करना है, ठीक है, नेक्स्ट काम है आपका सेशन साइट ऐड करना। तो आपने UIP vaccination session site में जाना है सब सेंटर ऐड करने के बाद, और ऐड सेशन साइट पे क्लिक करना है, ठीक है। फिर आपने जो भी इंफॉर्मेशन पूछेगा वो, ठीक है, जैसे मान लो अगर आपका सेशन सब सेंटर में ही लगता है तो आप सब सेंटर का नाम लिख सकते हैं, ठीक है। अगर आपका सेशन आउटरीच रखता है, देखो आउटरीच क्या होता है, आउटरीच होता है जो आप सब सेंटर गवर्नमेंट बिल्डिंग के बाहर लगा रहे हैं, जैसे आयुर्वेदिक संस्थान जो भी हैं आपके, प्लस जो आपके सब सेंटर हैं, सब P S C, C S C, C H, ये सारे आपके आउटरीच में नहीं आएंगे ना, ये आपके गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट है। आउटरीच में क्या आएंगे, जो इन सभी से बाहर आपका सेशन लग रहा है, जैसे आंगनबाड़ी हो गया, ठीक है, या किसी और साइट में हो गया, वो हो गया आउटरीच। जो गवर्नमेंट बिल्डिंग के बाहर लग रहा है उसको बोलेंगे हम आउटरीच, ठीक है। तो बस उसके बाद अपने UIP vaccination session site पे क्लिक करना है, ऐड सेशन साइट पे क्लिक करना है, और जो भी डिटेल मांगेगा वो आपने फिल कर देनी है। सेम ही डिटेल आएगी, ठीक है। यहाँ पे साइट का नाम आ जाएगा, जैसे सब सेंटर का नाम पूछा था वैसे यहाँ पे साइट का नाम आपका आगे भी सेम इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, आपने बस वो भरते जाना है। यहाँ पे विलेज अपने ऐड कर लेने हैं, जितने भी आपने सब सेंटर में भरे वही विलेज यहाँ पे अपने सेशन साइट के अंडर जो विलेज आते हैं वो आपने फिल कर लेने हैं, ठीक है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपने भरने के बाद, ठीक है, एक बार चेक कर लेनी है और उसके बाद आपने सबमिट कर देनी है। फिर आपको vaccination सेशन साइट दिखाई देगी, ठीक है। उसके बाद थर्ड काम है आपका स्टाफ ऐड करना, ठीक है। जब आप स्टाफ ऐड करेंगे, देखो सेशन स्टाफ ऐड करने के बाद ही बनाने हैं, ठीक है। तो पहले आपने स्टाफ ऐड करना है, तो बस स्टाफ पे क्लिक करना है, ऐड स्टाफ आपको दिख रहा है, ऐड स्टाफ पे क्लिक करना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे नाम, मोबाइल नंबर, ठीक है, जो जो इन्फॉर्मेशन स्टाफ की मांगेगा वो आपने सारी फिल कर देनी है, ठीक है। और उसके बाद ये सारी इन्फॉर्मेशन भरने के बाद आपने सबमिट पे क्लिक कर देना है, तो स्टाफ आपका ऐड हो जाएगा। ऐसे ही आपको स्टाफ शो होने लग पड़ेगा। उसके बाद आपने काम करना है, जहाँ स्टाफ शो होगा उसके आगे ना यहाँ पे एक्शन में जाना है, तीन बिंदियाँ दिख रही होंगी ऐड स्टाफ के ठीक नीचे, यहाँ पे जहाँ स्टाफ शो होगा एक्शन पे जाके तीन बिंदियों पे क्लिक करना है और ये काम जरूर करना है, सेट डिफ़ॉल्ट पासवर्ड, ठीक है, ये जरूर करना है। जब आप सेट डिफ़ॉल्ट पासवर्ड पर क्लिक करोगे तभी इनका बाय डिफ़ॉल्ट पासवर्ड कोविन ओ छोटा है ना, बाकी सारा बड़ा, at the rate one two three से खुलेगा, ठीक है। अगर आप Vaccinator का बना रहे हो या Vaccinator आशा वर्कर का बना रही हैं, ठीक है, सभी का बाय डिफ़ॉल्ट पासवर्ड यही रहेगा और सभी ने यही काम करना है। तीन बिंदुओं पे क्लिक करके सेट एज डिफ़ॉल्ट पासवर्ड पे ज़रूर क्लिक करना है, नहीं तो उससे आपका लॉगिन नहीं होगा, वो इनवैलिड दिखाई जाएगा, ठीक है। तो बस ऐड स्टाफ कर दिया, सेट एज डिफ़ॉल्ट आपने कर दिया। उसके बाद अब आपने सेशन क्रिएट करने हैं। अगेन आपने vaccination सेशन साइट पे जाना है। यहाँ पे डबल जो भी सेशन साइट पे आपने सेशन बनाने हैं उस पर डबल क्लिक करना है ना। डबल क्लिक करने के बाद आपको जो सिनेरियो दिखेगा वो कुछ ऐसा दिख जाएगा राइट हैंड साइड में, यहाँ वैक्सीन, ठीक है, कुछ ऐसा सिनेरियो दिख जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले वैक्सीन आ जाएगा। जब आप सेशन साइट क्रिएट करोगे वहाँ पे आपको वैक्सीन चूज़ करने की ऑप्शन भी आएगी, तो आपने ऑल पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। और ऑल पे क्लिक करने के बाद जो भी वैक्सीन आपको दिख रही होंगी वो सारी सेलेक्ट हो जाएंगी। उसके बाद क्रिएट सेशन साइट पे क्लिक करना है और सेशन साइट आपकी जो है फिर क्रिएट हो जाएगी। तो वैक्सीन सेलेक्ट आपको करनी पड़ती है सारी, जो भी वैक्सीन शो हो रही होगी आपने ऑल पे क्लिक कर देना है। फिर स्टाफ, फिर सेशन, फिर अबाउट, ठीक है, ये आपको सिनेरियो दिखेगा। जैसे आप सेशन पे क्लिक करोगे वहाँ पे पूरा आपसे डिटेल मांगेगा कि टाइम, डेट, ठीक है, वो सारी आपने फिल कर देनी जो भी आपसे ये डिटेल मांगेगा, ठीक है। तो सबसे पहला आपके पास आ जाएगा यूआईपी सेशन टाइप, क्या आ जाएगा, R I children and pregnant women का होगा। फिर डेट डाल देनी है, ये तीन महीने की आप इकट्ठी कर सकते हैं। और टाइमिंग याद रखना, जो आप दोगे वही टाइमिंग पब्लिक को शो होगा और उस टाइम तक आपको रुकना पड़ेगा। तो आप 10 से 2 बजे तक भी टाइम दे सकते हो, ठीक है, जिससे आपको कोई दिक्कत ना आए। उसके बाद आपने कैपेसिटी डाल देनी है मैक्सिमम, जैसे 50 दे लो या 100 दे लो, इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कम नहीं होनी चाहिए। कम होगी तो आपको दोबारा से सीसीपी हैंडल को कॉल करके बढ़वानी पड़ेगी। तो ज़्यादा आपको पता ही होगा एस्टिमेटेड कितने बच्चे आते हैं, तो उतनी आप कैपेसिटी उससे थोड़ी ज़्यादा डाल दीजिए, ठीक है। मान लो फिफ्टी डाल दी या हंड्रेड डाल दी, उसका कोई फ़र्क नहीं है। फिर ये दो ऑप्शन है, सेव एज ड्राफ्ट या फिर पब्लिक। सेव एज ड्राफ्ट पे क्लिक करोगे, ठीक है, तो इसका मतलब होगा कि आपके ड्राफ्ट में सेव है, किसी को दिखेगा नहीं ये सेशन। अगर पब्लिश कर दिया आपने तो पब्लिश का मतलब है जब आपने पब्लिश कर दिया आपको फिर वहाँ पे अवेलेबल होना पड़ेगा और वहाँ पे कोई भी सीट बुक करके सेल्फ रजिस्ट्रेशन करके, ठीक है, या फिर वैसे भी कोई भी कहीं से भी आ सकता है टीका लगवाने, ठीक है। अब ये चीज़ ध्यान रखिए, अगर तो बंदा लोकल है तो आप उनका विलेज ऐड कर दोगे, अगर आउट ऑफ स्टेट से कोई आ रहा है या आउट ऑफ डिस्ट्रिक्ट से कोई आ रहा है, ठीक है, तो आप अपने ही, जैसे मान लो आपका सेशन एमसीएच में चल रहा है और आपका एमसीएच लाई करता है वार्ड नंबर वन में, तो आप अपने एमसीएच में ही उसको वार्ड नंबर वन पे उसका विलेज सेलेक्ट करके, ठीक है, ward number ward number one add करके उसको वैक्सीनेट कर सकती हो, ठीक है। तो बस जब आपने पब्लिश कर दिया तो ये आपका काम ख़त्म हो गया, यानी कि अब किन का काम ख़त्म हो गया, मेडिकल ऑफिसर या सीसीपी हैंडलर का काम ख़त्म हो गया। अब काम शुरू होगा Vaccinator का, ठीक है। वहाँ पे Vaccinator को क्या काम करना है अभी हम देखेंगे। तो Vaccinator का क्या काम है, Vaccinator को कुछ ऐसा सिनेरियो दिखेगा, है ना। तो Vaccinator ने सबसे पहले या तो इस साइट पे जाके लॉगिन करना है, या तो ऐप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो ऐप डाउनलोड करके आपने जो है लॉगिन करना है। तो जब आप लॉगिन करने पे क्लिक करोगे तो ये सिनेरियो आपके पास खुल के सामने आ जाएगा। तो सबसे पहले इसमें आपने क्या करना है, रजिस्टर मोबाइल नंबर डालना है और पासवर्ड डालना है, ठीक है। तो सबसे पहले जब आप पहली बार कर रहे हैं तो रजिस्टर मोबाइल नंबर डालोगे और नीचे पासवर्ड डालोगे तो वो आएगा CoWIN at the rate one two three. ASHA worker कर रही है उनका भी यही आएगा, Vaccinator कर रहे हैं उनका भी यही आएगा, सीसीपी हैंडल कर रहे हैं तो उनका भी यही आएगा, ठीक है। तो जब ये डालोगे उसके बाद आपको बोलेगा रीसेट करने के लिए, तो आपने क्या करना है, ऊपर same CoWIN at the rate one two three डालना है और नीचे कोई भी अपना नाम का पहला अक्षर बड़ा करके at the rate one two three password दे देना है और आपने लॉगिन कर लेना है। देखिए Vaccinator, सीसीपी हैंडलर या मेडिकल ऑफिसर या आशा वर्कर, ठीक है। तो ये चीज़ Vaccinator प्लस सीसीपी हैंडलर या एमओ इंचार्ज के लिए है। जब वो करंट पासवर्ड और जो आपका CoWIN at the rate one two three है वो डाल लेंगे, उसके नीचे आपने खुद का पासवर्ड देना है, जैसे आपका नाम at the rate one two three दे देना है, ठीक है। जब ये आप दे लोगे उसके बाद आपको ये ऑप्शन आएगी कि आप अपनी H P R I D डालिए, ठीक है। अगर आपके पास H P R I D है तो आप डाल दीजिए, अगर नहीं है तो नीचे क्रिएट की ऑप्शन आती है तो क्रिएट पे आपने क्लिक करना है। इसके लिए आपका आधार कार्ड जो है मोबाइल नंबर से लिंक होना ज़रूरी है, क्योंकि ओ टी पी आएगा आपके मोबाइल नंबर पे तभी आईडी क्रिएट होती है। अगर नहीं है तो पहले अपना आधार कार्ड मोबाइल नंबर से लिंक करवाइए, तभी आप अपने नेक्स्ट प्रोसेस में जा पाएंगे। फिर ये सिनेरियो आएगा, I am a health care professional, ठीक है। तो आपने अगर आप डॉक्टर हैं, ठीक है, या फिर डॉक्टर को छोड़ के आप STAFF NURSE हैं, Health worker हैं, कुछ भी है ना, तो आपने I am health care professional पर ही क्लिक करना है, जो पहली ऑप्शन है ना। उसके बाद आपके पास ये सिनेरियो आएगा, जब आप रजिस्टर पर क्लिक करेंगे, ठीक है, रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे तो ये सिनेरियो आएगा। अगर आपको ये सिनेरियो दिख रहा है तो आपने क्रिएट आईडी दिख रही होगी आपको, क्रिएट आईडी पे क्लिक करना है, ये ध्यान रखना। फिर उसके बाद आपने क्या करना है, जनरेट विया आधार पे क्लिक करना है, ठीक है। फिर आपने आधार कार्ड नंबर डालना है और I agree पे क्लिक करना है। उसके बाद नीचे कैलकुलेशन आती है कि सोलह में से आठ गए, तो यहाँ पे कोड में आपने एट डाल देना है और नीचे सबमिट पे क्लिक कर देना है। फिर जब आप आगे जाएंगे, आगे आपने अपनी ईमेल आईडी डाल देनी है और आपके, आपके कुछ पूछेगा कि आप बताइए जो भी आपने हेल्थ केयर प्रोफेशनल आईडी रखनी है उसके रिलेटेड कुछ आईडियाँ दी होंगी, आपका नाम एट the rate something, वो आपने सेलेक्ट करने के बाद नीचे ईमेल आईडी डालनी है। फिर उसके नीचे आपको ये ऑप्शन दिखेंगी, तो इसमें अगर आप डॉक्टर हैं तो डॉक्टर पे क्लिक करना है, अगर डॉक्टर के छोड़ के आपकी कोई भी पोस्ट है तो अपने नर्स पे ही क्लिक करना है सभी ने। उसके बाद आप नेक्स्ट सेकंड नंबर पे आपने इनमें से कोई भी एक ऑप्शन जो है चूज़ कर लेनी है। जैसे मान लो मैंने सेकंड कर ली।
फिर उसके बाद जो है नीचे आपको ऑप्शन आएगी आईडी पासवर्ड जनरेट करने की, तो आप कुछ भी आईडी पासवर्ड जनरेट कर दीजिए, नाम at the rate one two three करके, ठीक है। और उसके बाद आपका जो है ओटीपी जाएगा आपके मोबाइल नंबर पे जो आधार से लिंक है, तो यहाँ पे आपने ओटीपी डाल के जो है सबमिट करना है, ठीक है। फिर आपके सामने आपकी जो है आईडी क्रिएट जो हो चुकी होगी वो आ जाएगी, तो वो आईडी आप नोट करके रख लीजिए, वो हमेशा आपकी आईडी सेम रहेगी, ठीक है। वो आईडी दो प्रकार से होती है, या तो फिर ईमेल आईडी की तरह होती है या तो फिर आपका डिजिट में नंबर होता है ना। बस उसके बाद दोबारा से आपको लॉगिन करने के लिए बोलेगा, ठीक है। तो आपने लॉगिन में जो आईडी पासवर्ड दिया होगा वो पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लीजिए या फिर विद ओटीपी करके कर लीजिए, ठीक है, किसी कहीं से भी आप कर सकते हैं। तो बस उसके बाद फिर से आपको आईडी में अपना मोबाइल नंबर डालना है और पासवर्ड में जो आपने दिया है at the rate one two three डाल के जब आप खोलेंगे तो आपके पास ये सिनेरियो कुछ ओपन होगा, ठीक है, जिसमें आपको ये ये चीज़ें दिखेंगी डैशबोर्ड पे, ठीक है। उसके बाद उसके बाद देखिए कुछ ऐसा सिनेरियो आपके पास ओपन हो जाएगा जिसमें आपको दिखेगा प्री रजिस्ट्रेशन और क्रिएट हबा, ठीक है। और यहाँ पे आपको जैसे ही आप डैशबोर्ड पे क्लिक करेंगे वहाँ पे आपको स्टार्ट स्टार्ट सेशन की ऑप्शन आएगी, फिर आपने सेशन स्टार्ट करना है अगर आपका सेशन है। उसके बाद प्री रजिस्ट्रेशन पे आपने क्लिक करना है, वो क्लिक करने के बाद आपको मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है। फिर कंफर्म मोबाइल नंबर डालना है, फिर डेट ऑफ बर्थ डालनी है, फिर कैटेगरी आपने सेलेक्ट करनी है, उसके बाद फुल नेम डालना है, ठीक है। ये आपने गार्डियन का डालना है, गार्डियन कोई भी हो सकता है, मदर भी, फादर भी, या फिर कोई रिलेटिव भी, जिनका भी आपके पास आधार लिंक के साथ आधार कार्ड है तो आधार कार्ड डाल लीजिए, अगर नहीं है तो वोटर कार्ड आप डाल सकते हैं, या इनमें से आईडी प्रूफ देख लीजिए, कोई भी आप डाल सकते हैं, ठीक है। फिर बस उसके बाद आपने सबमिट पे क्लिक करना है। अगर आप मोबाइल नंबर डालेंगे, अगर नीचे आपका एग्जिस्टिंग मेंबर दिखेगा, इसका मतलब अगर उन्होंने कोविड वैक्सीन लगाई है तो ऑलरेडी रजिस्टर होंगे, तो आपने उस केस में रजिस्टर नहीं करना, उस केस में आपने बच्चे की इन्फॉर्मेशन भरनी है सीधे की, ठीक है। तो सबसे पहले अगर एग्जिस्टिंग मेंबर दिख रहा है तो आपने मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पे नेम डालना है बेबी का, जैसे बेबी ऑफ कुछ भी लिख दीजिए आप, है ना। तो यहाँ पे बच्चे का नाम डालना है, बच्चे का जेंडर डालना है, ठीक है। जैसे ही बच्चे का नाम नेम ऑफ चिल्ड्रन आ जाएगा ना, और आप जेंडर क्लिक करेंगे, उसके बाद पेरेंट्स और पेरेंट पेरेंट्स का जो भी आईडी प्रूफ होगा वो नीचे ऑटोमेटिकली शो हो जाएगा, वो आपको करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ डाल दी है ना, और डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद यहाँ पे ऑटोमेटिकली इन्फेंट की आ जाएगी कैटेगरी, है ना, और सिलेक्ट प्राइमरी गार्डियन, और अब आपको गार्डियन भी सिलेक्ट करना पड़ना, ठीक है। फिर यहाँ पे बच्चे का वेट, फादर नेम और फोटो, फादर नेम डालना पड़ना, फोटो आईडी जो गार्डियन है उनकी ऑटोमेटिकली आ जाएगी, ठीक है। तो बस जैसे वेट आएगा केजी में, ठीक है, जैसे दो किलो वेट है तो दो डाल देना है आपने। अगर ग्राम्स में है, मान लो 900 ग्राम है तो ज़ीरो पॉइंट नाइन हंड्रेड आपने लिख देना है, ठीक है। तो फादर का नाम, अब गार्डियन याद रखना कोई भी हो सकता है, ठीक है। गार्डियन फादर भी आ सकते हैं, मदर भी आ सकते हैं, जिनके पास आधार कार्ड है, लिंक मोबाइल नंबर वो आपने डाल देना है, ठीक है। बस फिर सबमिट पे आपने राइट हैंड साइड पे आपको दिख रहा है, वहाँ पे क्लिक करनी है। जैसे सबमिट पे क्लिक करोगे फिर आपने जो है, जैसे सेशन आपको दिख रहा है ना, तो यहाँ पे आपको स्टार्ट सेशन करने के बाद ये काम करना। तो जब बच्चा पेरेंट्स ऑलरेडी एग्जिस्टिंग में शो कर रहे थे, है ना, और हमने बच्चे की डिटेल डाल के, ठीक है, बच्चा आपको सेशन साइट में ऑटोमेटिकली दिख जाएगा। अगर नहीं दिख रहा तो आपने यहाँ पे मोबाइल पे सेलेक्ट करना है और नंबर डालना है पेरेंट्स का। सर्च करेंगे तो वहाँ पे बच्चा दिख जाएगा। फिर आपने प्लस के निशान पे या फिर बच्चे के नाम पे क्लिक करना है, वो ऑटोमेटिकली जो सेशन हमारा चल रहा होगा करंट वहाँ पे चला जाएगा, ठीक है। बस फिर वहाँ पे आपने उस पर क्लिक करके उसको वैक्सीनेट कर देना है, ठीक है। तो जब आप वैक्सीनेट करोगे, वैक्सीनेट में पहले प्रीवियस वैक्सीन का रिकॉर्ड आ जाएगा, ठीक है। जब प्रीवियस वैक्सीन पूरी भर लोगे उसके बाद आपने करंट जो आज टीके लगने हैं, करंट वैक्सीन पे क्लिक करना है, उसके बाद सबमिट कर देना है और वैक्सीनेट कर देना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपको प्री रजिस्ट्रेशन करना बहुत ज़रूरी है और आभा आईडी भी आप लोगों को बनानी पड़ेगी, हर बंदे की आभा आईडी बनाना ज़रूरी है। तो प्री रजिस्टर में यही प्रोसेस है। सबसे पहले अपने मदर को रजिस्टर करना है और मदर का नंबर आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, सारी इन्फॉर्मेशन मदर की डाल देनी है। उसके बाद जब मदर रजिस्टर हो जाएगी तो मदर को आपने मदर का मोबाइल नंबर से आपने उनको सर्च करना है, फिर आपने बेबी की डिटेल भर देनी है, ठीक है। जब बेबी रजिस्टर हो गया उसके बाद आपने उनको सेशन में ऐड करके वैक्सीनेट कर देना है, ठीक है। अगर मदर ने पहले वैक्सीन लगवाई हुई है, ठीक है, तो जब आप नंबर डालोगे प्री रजिस्ट्रेशन के लिए एग्जिस्टिंग मेंबर ऑटोमेटिकली शो होना पड़ेगा, तो उस केस में आपको मदर को या फादर को ऐड नहीं करना है, तो सीधे आपने चिल्ड्रन की डिटेल भर के सबमिट कर देना है, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिए। अगर मोबाइल नंबर आधार से लिंक नहीं है तो उस केस में आप सेकंड आईडी प्रूफ जरूर मंगवा के रखिए, हर सेशन में दो आईडी प्रूफ जरूर मंगवा के रखिए और आप वोटर कार्ड से भी उनका नंबर रजिस्टर करके, ठीक है, ये सेम प्रोसेस आप कर सकते हैं, ठीक है। अगर किसी के पास मदर के पास मोबाइल नंबर नहीं है तो उनके गार्डन में कुछ भी आ जाता है, मदर भी और फादर भी या फिर ब्रदर सिस्टर भी, तो उनको आप बता दीजिए कि इस नंबर पे आपको आगे वैक्सीन लगेगी, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए। बस जब ये प्रोसेस आपने करना है, ठीक है। अब देखिए Vaccinator ने, Vaccinator में Health worker, CHOs, ठीक है। तो आपने जब प्री रजिस्ट्रेशन आपको पता लगी प्री रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, उसके बाद आपने आशा को कैसे ऐड करना है अपना लॉगिन करने के बाद, तो आपने ये बोर्ड खुल जाएगा आपके पास डैशबोर्ड, तो आपने आशा मैनेजमेंट पे क्लिक करना है सबसे पहले। जब आशा मैनेजमेंट पे क्लिक करोगे तो वहाँ पे राइट हैंड साइड में ऐड आशा की ऑप्शन होगी, ठीक है, फिर क्रिएट आशा की ऑप्शन आ जाएगी। तो बस उसके बाद आपने यहाँ पे आशा का नाम भर देना है, आशा का मोबाइल नंबर भर देना है, फीमेल पे सेलेक्ट कर देना है, सेशन साइट जिस सेशन साइट की वो आशा वर्कर है वो सेशन साइट आपने यहाँ पे ऐड कर देनी है। अगर आपको कोई सेशन साइट शो नहीं कर रही तो आप अपने जो सीसीपी हैंडलर हैं, ठीक है, उनको कॉल करके ऐड करवा सकते हैं। सेशन साइट भरने के बाद, ठीक है, आपको यहाँ पे नीचे एलजीडी विलेज की ऑप्शन आ जाएगी और हेल्थ विलेज की ऑप्शन भी आ जाएगी। तो फिर आपने क्या करना है, विलेज जो भी उस आशा के अंडर हैं वो आपने उन विलेज शो हो रही होंगी, आपको यहाँ पे क्लिक करके आपने जैसे दो विलेज है दो पे टिक कर देना है, ठीक है, और बस उसके बाद आपने सबमिट कर देना है। जैसे आप सबमिट करोगे, ठीक है, आपकी आशा क्रिएट हो जाएगी। फिर आपके डैशबोर्ड में, ठीक है, राइट हैंड साइड में क्रिएट आशा दिखेगा और आशा का नाम दिख जाएगा, नंबर दिख जाएगा और ये एक्शन और तीन बिंदियाँ दिखेंगी। फिर आपने यहाँ पे क्लिक करना है तीन बिंदियों पे। तीन बिंदियों पे क्लिक करने के बाद आपने सेट डिफ़ॉल्ट पासवर्ड करना है। जब तक आप ये काम नहीं करोगे, आशा वर्कर का जो बाय डिफ़ॉल्ट पासवर्ड है CoWIN at the rate one two three, उससे लॉगिन नहीं होगा, ठीक है, वो मिसमैच ही बताएगा जब वो अपना पासवर्ड रिसेट करेंगी। तो ये काम जरूर करना है Vaccinator ने, सेट डिफ़ॉल्ट पासवर्ड पे क्लिक कर देना है, इससे उनका ये बाय डिफ़ॉल्ट पासवर्ड बन जाएगा। उसके बाद आप अपनी मर्जी से पहला अक्षर बड़ा at the rate one two three password को रख सकते हो ना। तो बस ये प्रोसेस था Vaccinator का, ठीक है। अब हम आशा के प्रोसेस की बात करेंगे कि आशा ने कैसे लॉगिन करना है और आशा का क्या कार्य होगा। अब देखिए, पहले आशा का प्रोसेस और WARD SISTER का प्रोसेस हम डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद हम बताएंगे आपको कि लाइव एंट्री कैसे आप करेंगे, है ना। तो वीडियो को पूरा देखें, एंड तक बने रहें। इस पूरे वीडियो में सभी का प्रोसेस जो है वन बाय वन लिंक है, ठीक है। तो अब देखिए आशा वर्कर क्या करेंगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है ये वाला, या उससे लॉगिन करेंगी, या फिर ऐप डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, या आप ऐप से लॉगिन करेंगी आशा वर्कर, ठीक है। तो आपने जब मोबाइल नंबर डाल लेना है और पासवर्ड होगा आपका, ठीक है, CoWIN at the rate one two three. उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद आशा को ये प्रोसेस दिखेगा, current password CoWIN at the rate one two three डाल लेना है और अपना पासवर्ड रीसेट कर लेना है। आपका पहला अक्षर बड़ा या पूरे बड़े डाल दो at the rate one two three का, या uwin at the rate one two three डाल लो। फिर आपने दोबारा से लॉगिन करना है, ठीक है। फिर आपने दोबारा से लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको ऐसा जो है सिनेरियो दिखेगा, ठीक है। तो देखिए ड्यू लिस्ट की अगर हम बात करें, ड्यू लिस्ट तब तक नहीं शो होगी जब तक ये पूरा प्रोसेस नहीं हो जाता। तो प्रोसेस क्या है, सबसे पहले एंट्री करेंगी आपकी WARD SISTER या STAFF NURSE जहाँ पे डिलीवरी होती है, वो ये प्रोसेस फॉलो करेंगी। उसके बाद आपने नंबर डाल के, ठीक है, इनको जो है वैक्सीनेट करना है एमसीएच में या फिर जहाँ भी सेशन साइट होती है, ठीक है। अब आशा वर्कर क्या करेंगी, उन्होंने प्री रजिस्ट्रेशन करनी है। प्री रजिस्ट्रेशन किसकी करनी है, सबसे पहले मदर की।
वही प्रोसेस है, मदर की प्री रजिस्ट्रेशन जब आप करोगे तो ये सिनेरियो आपके सामने आ जाएगा। अब प्री रजिस्टर में ध्यान रखिए, जब आप नंबर डालोगे, अगर नीचे एग्जिस्टिंग मेंबर दिख रहा है तो आपने आशा वर्कर ने प्री रजिस्ट्रेशन नहीं करनी है, तो उस पर्सन को डायरेक्ट भेजना है vaccination सेशन साइट में, वहीं पे ही उनका काम होगा। अगर तो एग्जिस्टिंग दिख रहा है, यानी कि अगर सेम नंबर आधार कार्ड से लिंक है और उन्होंने vaccination लगवाई हुई है कोविड की, तो उनको रजिस्टर करने की ज़रूरत नहीं है, फिर आशा वर्कर का काम खत्म। हाँ, अगर कोई पर्सन रजिस्टर नहीं है तो बस आशा वर्कर ने ये फॉर्म भरना है। सबसे पहले आपने क्या करना है, मोबाइल नंबर डाल देना है जो आधार कार्ड से लिंक होगा, कंफर्म कर लेना है। फिर कंफर्म नंबर डाल देना है, फिर डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है, कैटेगरी डाल देनी है। यहाँ पे फुल नाम आ जाना मदर का, गार्डियन में मदर भी हो सकते हैं, फादर भी हो सकते हैं, ब्रदर सिस्टर भी हो सकते हैं, ठीक है, याद रखना। और यहाँ पे जेंडर डाल देना है, उसके बाद फ़ोटो आईडी आधार कार्ड है तो आधार कार्ड डाल देंगे। अगर आधार कार्ड डालोगे फिर सबमिट ओटीपी आएगा, तो ये याद रखना अगर आधार कार्ड से लिंक है तो वो बोल देगा कि ओटीपी डालो। अगर नहीं लिंक होगा तो नीचे लिखा जाएगा कि this Aadhaar card is link with this number, और जिससे वो लिंक होगा लास्ट के चार अक्षर आपको दिख जाएंगे उस नंबर से, तो उस केस में आपने फिर पेरेंट से वो वाला नंबर लेना है अगर उनके पास है। अगर वो नंबर खो चुका है, गुम हो गया है, ठीक है, तो आपने उस, उस केस में क्या करना है, नया नंबर से वोटर आईडी कार्ड पे रजिस्ट्रेशन कर देनी है, ठीक है, या फिर उनको बोलना है अपना आधार कार्ड लिंक करवाइए, तभी उनकी जो है प्री रजिस्ट्रेशन होगी। तो सेल्फ रजिस्ट्रेशन खुद भी ये काम कर सकते हैं और आशा वर्कर भी प्री रजिस्ट्रेशन उनकी कर सकती हैं। जब वो प्री रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन करेंगी तो नीचे लिखा जाएगा कि इनकी रजिस्ट्रेशन हो चुकी है। फिर जब वो सेशन होगा लाइव, वहाँ पे उन्होंने अपना नंबर ही देना है, नंबर दे के वहीं पे उनका कार्य होगा, वहाँ पे उनको जो है नंबर से सर्च किया जाएगा और वहाँ पे बेबी उनका वहीं पे ऐड होना है, ठीक है, सेशन साइट में जाके। हाँ, अगर आप यहाँ पे उनको रजिस्टर कर देते हैं, फिर आप यहाँ पे अगर फर्स्ट बेबी है ना, अगर पिछली हिस्ट्री उनकी है तो आप यहाँ पे बेबी भी ऐड कर सकते हैं। अगर एग्जिस्टिंग मेंबर दिख रहा है, ठीक है, तो नंबर डालने हैं दो बार, उसके बाद आपने बेबी का नाम डाल देना फुल नेम की जगह, और बेबी की डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है, और वहाँ पे मदर को आपने टैग कर देना है, वहाँ पे आएगी ऑप्शन है ना, तो ये सिनेरियो आ जाएगा। अगर नीचे लिखा हुआ, लिखा हुआ देखो सिलेक्ट प्राइमरी गार्डियन, अगर मदर ऑलरेडी है रजिस्टर है ना, तो उस केस में आपने यहाँ पे बेबी का नाम डालना है, बेबी ऑफ मदर या फादर। यहाँ पे बच्चे का वेट, बच्चे के फादर का नेम और आईडी प्रूफ ऑटोमेटिकली उनका आ जाएगा, जो भी कोविड vaccination की तरफ दौरान उन्होंने दिया होगा वो यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद आप सबमिट करोगे तो वो ऑटोमेटिकली रजिस्टर हो जाएगा। फिर जब लाइव सेशन होगा वहाँ पे आपने मोबाइल नंबर देना है बच्चे का, और सीधे ही क्लिक करके प्रीवियस vaccination रिकॉर्ड आएगा, उसके बाद करंट vaccination रिकॉर्ड आएगा और उसको वैक्सीनेट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो बस आशा वर्कर का यही काम है, उन्होंने प्री रजिस्ट्रेशन करनी है किनकी, जब वो मोबाइल नंबर डालेंगी और एग्जिस्टिंग मेंबर नहीं शो हो रहा तो आपने मदर की पूरी या फादर की पूरी प्री रजिस्ट्रेशन करनी है। अगर मोबाइल नंबर डाला और एग्जिस्टिंग शो हो रहा है, उस केस में आपने यहाँ पे बेबी ऑफ मदर फादर लिखना है, बेबी का वेट, ठीक है, फादर का नाम, ठीक है, और बेबी की डेट ऑफ बर्थ, ये सारी करेक्ट डालनी है, गलत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगर ये गलत होगी बाई मिस्टेक तो जब इनको वैक्सीनेट करेंगे आप, वहाँ पे इनका नाम भी एडिट कर सकते हैं, इनकी डेट ऑफ बर्थ भी एडिट कर सकते हैं, ठीक है। और कई बार डेट ऑफ बर्थ एडिट नहीं भी होती, तो ये ध्यान रखिएगा कि बिल्कुल करेक्ट इन्फॉर्मेशन आपने भरनी है, नाम एडिट हो जाता है, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो बस आशा वर्कर का प्रोसेस उनको समझ आ गया होगा, तो उन्होंने प्री रजिस्ट्रेशन कर देनी है, इससे आसानी हो जाएगी। जब टीकाकरण होगा उस टाइम पे आपको, ठीक है, सिर्फ नंबर डाल के क्लिक करके डायरेक्ट सेशन साइट में ऐड कर लेना है, फिर आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो ये था आशा का प्रोसेस, ठीक है। तो अब हम डिस्कस करेंगे WARD SISTER या STAFF NURSE का प्रोसेस, वो कैसे जो है वैक्सीन लगाएंगी। अब देखिए WARD SISTER या STAFF NURSE के लिए भी यही सेम प्रोसेस है। ये साइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा और ऐप का लिंक दे दूंगा, उन्होंने या साइट से लॉगिन करना है या फिर ऐप से लॉगिन करना है। सेम सिनेरियो, STAFF NURSE जो है WARD SISTER से ब्लॉक द्वारा उनका मोबाइल नंबर और आईडी पासवर्ड बना दिया गया होगा, ठीक है। तो आपने WARD SISTER से क्या करना है, आईडी और पासवर्ड ले लेना है, ठीक है। अगर WARD SISTER जी देख रही हैं तो उन्होंने क्या करना है, मोबाइल नंबर डालना और पासवर्ड सेम रीसेट करना है। सबसे पहला काम CoWIN at the rate one two three, फिर अपना uwin at the rate one two three रख लीजिए या अपना नाम at the rate one two three रख लीजिए। तो ये आईडी पासवर्ड यूनिक होगा, ये एक ही आईडी पासवर्ड से न्यू बोर्न बेबी जो भी डिलीवरी पॉइंट है वहाँ पे कोई भी नया बच्चा आता है, ठीक है, तो उनकी आईडी एक ही आईडी से पूरी रजिस्ट्रेशन करनी है। इसके लिए कोई सेशन बनाने की जरूरत नहीं है, कुछ नहीं करना, डायरेक्ट आपने लॉगिन करना है, ठीक है। जब आप लॉगिन करेंगे वहाँ पे दो ऑप्शन दिखेंगे, प्रेग्नेंट वुमेन और न्यू बोर्न बेबी, ठीक है। बट उससे पहले आपने क्या करना है, प्री रजिस्ट्रेशन। देखो जब भी नया बच्चा पैदा होगा, ठीक है, तो आपने उसकी मदर या उसके फादर, ठीक है, उसके गार्डियन में मदर या फादर कोई भी हो सकता है, उनका आधार कार्ड और वोटर कार्ड, दो चीज़ें ज़रूर लेकर रख लीजिए ताकि आपको दिक्कत ना आए। और आधार लिंक होना चाहिए जो मोबाइल नंबर होगा उनका, है ना, तो ये ध्यान रखना। अगर नहीं होगा तो आप वोटर कार्ड से काम चला सकते हैं, ठीक है। तो पक्का काम करने के लिए दो आईडी प्रूफ आप ज़रूर मैंडेटरी कर दीजिए, ठीक है, ताकि आपको दिक्कत ना आए। तो बस प्री रजिस्ट्रेशन आपने करना है, सेम प्रोसेस है प्री रजिस्ट्रेशन का। अगर सबसे पहले आपने क्या करना है, जब प्री रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे तो ये सिनेरियो दिख जाएगा, मोबाइल नंबर डालना है। जैसे मोबाइल नंबर डालोगे, अगर नीचे एग्जिस्टिंग आ गया, ऐसे नीचे दिख रहा है, अगर एग्जिस्टिंग आ गया मोबाइल नंबर डालती तो आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करनी मदर की, ठीक है। तो आपने डायरेक्ट यहाँ पे नंबर डाल देना है और बेबी चढ़ा देना है, बेबी ऑफ this, है ना, वेट जो भी पूछेगा वो आपने डाल देना है, ठीक है। अगर ये नहीं आ रहा नंबर, अगर ऑप्शन आपको नहीं दिख रही एग्जिस्टिंग मेंबर की तो आपने सबसे पहले मदर या फादर में से किसी को भी रजिस्टर, बस ये डिटेल भरनी है, दो बारी नंबर डाल देना है, डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है, कैटेगरी, ठीक है, प्रेग्नेंट वुमेन आ जाएगा, है ना, और फुल नेम आ जाएगा और जेंडर आ जाएगा। उसके बाद वो पूछेगा डेट ऑफ लास्ट LMP, ठीक है। फिर जो भी आप रजिस्टर होते हैं बड़े बड़े आपके, है ना, कि वो सब कुछ पूछेगा। जैसे आप लास्ट डेट डालेंगी आगे ऑप्शन आ जाएगी, ठीक है। देखिए WARD SISTER या STAFF NURSE मैंने आपको जैसे पहले भी बता दिया, फिर भी एक बार लाइव देख लीजिए। तो ये जब आप सबसे नीचे ना एक ब्लू कलर की बिंदी दिख रही होगी आपको ना, वहाँ पे क्लिक करना है, तो दो चीज़ें दिखेंगी, क्रिएट हब और pre oblique on site registration. सबसे पहले आपने यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। जब यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपने मदर की इन्फॉर्मेशन डाल दी, ठीक है, फिर बच्चे की इन्फॉर्मेशन डालनी है, ठीक है। तो जब मदर रजिस्टर कर दी है तो उसके बाद जब ऑन साइट रजिस्ट्रेशन आप क्लिक करोगे तो ये सिनेरियो खुल जाएगा ना। तो यहाँ पूछेगा पर्सनल डिटेल हो गया, फ़ोटो आईडी आ गई, तो बस ये सारी इन्फॉर्मेशन आपने भर के सबमिट कर देना है। फिर ये सबसे पहले प्रेगनेंसी बेसिक डिटेल आ जाएगी, लास्ट एलएमपी वगैरह, ठीक है। फिर उसके बाद रूटीन vaccination इन प्रेगनेंसी अगर आपके पास है तो वेल एंड गुड है, नहीं है तो ये आप छोड़ भी सकते हैं। फिर उसके बाद प्रेगनेंसी आउटकम आ जाएगी, क्या वो उसका पहला बच्चा था, अगर पहला बच्चा था तो, तो यहाँ पे कुछ नहीं आएगा, अगर सेकंड बच्चा था तो यहाँ पे पिछले बच्चे की डेट ऑफ बर्थ आएगी। उसके बाद ऑटोमेटिकली नीचे ये ऑप्शन आ जाएगी लाइव बर्थ और स्टिल बर्थ। जैसे ये ऊपर की डिटेल भरोगे ना, नीचे आप ऑटोमेटिकली आ जाएगी। अगर जैसे जैसे आप एल एम पी डालोगे तो वो बता देगा कि कब इनकी डिलीवरी होनी चाहिए थी, तो उस बेस पे ये सारी इन्फॉर्मेशन ऑटोमेटिकली उठा लेता है। बस आपने फॉलो करना था ना, ऑटोमेटिकली आपको सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली शो होती जाएंगी, आपने फॉलो करना है। तो बस यहाँ पे आपने बेबी का नाम बेबी ऑफ मदर आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी, है ना। उसके बाद जेंडर, वेट, तो वेट मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ग्राम्स में है, मान लो 900 ग्राम है तो जीरो पॉइंट नाइन हंड्रेड आ जाएगा, अगर दो किलो को तो सिर्फ टू लिखना है। फादर का नेम, ठीक है, तो ये कुछ क्वेश्चन पूछेगा, बेबी जब हुआ तब वो क्राइंग किया कि नहीं किया। उसके बाद ब्रेस्ट फीडिंग स्टार्ट कर दी थी वन आवर के अंदर अंदर, ठीक है। उसके बाद पूछेगा एनी कोई डिफेक्शन तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं थी, है ना बच्चे को। फिर उसके बाद कौन कौन सी आपने एट बर्थ उनको वैक्सीन दी, जो भी आपने दी होंगी यहाँ पे आपने टिक कर देनी है, ठीक है। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे बच्चा ऑटोमेटिकली ये ऐड हो जाएगा आपके साइट में, है ना, मतलब वैक्सीनेट ये हो गया, इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन डन हो गई। अब जैसे प्रेगनेंसी आउटकम खोलोगे तो ये आ जाएगा डिलीवरी, ठीक है, तो ये चीज़ें आ जाएगी। इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी थी, टाइप ऑफ डिलीवरी कैसी नॉर्मल थी, ठीक है, तो कॉम्प्लिकेशन कोई थी, डेट ऑफ डिलीवरी आ जाएगा, या फिर अबॉर्शन था कि मैटरनल डेथ था, जो भी था वो आ जाएगा ना। तो बस ये प्रोसेस होता है, ठीक है।
STAFF NURSE का या WARD SISTER का, उन्होंने बस इस टाइप से जो है ऐड करने हैं। तो बस थोड़ा आईडी प्रूफ का आपने ध्यान रखना है, ठीक है। आईडी प्रूफ दो ले लें, aadhaar card plus voter card, ठीक है। अगर मदर ऑलरेडी पहले मोबाइल नंबर डालना है, एग्जिस्टिंग आ गई तो आपने मदर को एंटर नहीं करना है, तो आपने डायरेक्ट उनकी जो है डिटेल भर देनी है, ठीक है, मोबाइल नंबर सर्च करके, ठीक है, वो ऑटोमेटिक उनकी डिटेल उठा लेगा, फिर बच्चे की डिटेल आ जानी है। अगर मदर ऐड नहीं है तो आपने प्री रजिस्ट्रेशन करनी है, मदर या फादर की किसी भी कर सकते हैं। जैसे ही उनकी जो है आप डिटेल डालोगे ऑटोमेटिकली नीचे आपके ये शो हो जाएगा लाइव बर्थ या स्टिल बर्थ, ठीक है। तो वैसे ही आपने लाइव बर्थ पे क्लिक करके पूरी बेसिक इन्फॉर्मेशन जो भी आप बड़े-बड़े रजिस्टर में भरती हो वही इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आएगी, ठीक है, और सेव कर देनी है तो आपका ये जो है सेव हो जाएगा, ठीक है। तो आप चेक कर सकते हैं क्योंकि जो भी आप रिपोर्ट भेजते हैं भेजते हैं मंथली की डिलीवरी की प्लस इस ऐप की, वो बिल्कुल मैच होनी चाहिए, ठीक है। तो बस ये प्रोसेस था WARD SISTER और STAFF NURSE का। तो वीडियो अंत तक जरूर देखिए। अब हम डिस्कस करेंगे लाइव जब सेशन स्टार्ट होगा, है ना, उस पर कैसे एंट्री की जाती है। तो अभी हम देखने जा रहे हैं कि Vaccinator लाइव एंट्री कैसे करते हैं। तो सबसे पहले उन्होंने ऐप खोलनी है अपनी, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है या फिर ये वाली साइट डिस्क्रिप्शन में साइट का प्लस ऐप का लिंक दिया है, वहाँ से डाउनलोड करके आप लॉगिन कर लें। तो आपको पता ही है जब आप लॉगिन बाय डिफ़ॉल्ट पासवर्ड अपने डाल के रीसेट करके जब आप लॉगिन कर लेंगे, है ना, उसके बाद ऐसा डैशबोर्ड आपके पास खुल जाएगा। तो आपने डैशबोर्ड पे क्लिक करना है सबसे पहले। जैसे ही डैशबोर्ड पे क्लिक करोगे ये सिनेरियो दिखेगा। सबसे पहले आपको फैसिलिटी सेलेक्ट करनी है आपकी, ठीक है। फैसिलिटी में आपका आ जाएगा जैसे सी एस सी है, है ना, तो उसके बाद session site C S C sub centre से जो भी आपकी सेशन फैसिलिटी है वो आपने सेलेक्ट करके फिर सेशन साइट जहाँ पे आज आपका सेशन है वो आपने सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। फिर नीचे ये सिनेरियो आ जाएगा आपके पास, ठीक है। यहाँ पे लिखा जाएगा कि जो सब सेंटर का नाम आ जाएगा पहले, सेशन साइट का जहाँ पे आपका सेशन है, फिर चिल्ड्रन का और प्रेग्नेंट वुमेन का ये आर आई सेशन है, टाइमिंग आ जाएगी, स्लॉट्स आ जाएंगे, और यहाँ पे एक बहुत बड़ी ऑप्शन दिख रही है येट टू स्टार्ट। तो आपने यहाँ पे क्लिक करना है येट टू स्टार्ट पे। सबसे पहले सेशन स्टार्ट करना है तभी आगे की कार्रवाई होगी। Click on yet to start button. उसके बाद आएगा आपके पास ये सिनेरियो। ये सिनेरियो कुछ आ चुका है आपके पास। जैसे ही आप येट टू स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, है ना, तो यहाँ पे आएगा कंफर्म डिटेल। तो आप येस पे क्लिक करोगे, are you sure to start the session, तो आप येस पे क्लिक करोगे तो फिर आपका सेशन जो है स्टार्ट हो जाएगा। फिर कुछ ऐसा सिनेरियो खुलेगा, ठीक है। तो आ जाएगा session has started, you can start.
ठीक है, वैक्सीनेट द बेनिफिशरी. तो बस यहाँ पे फिर एंड की ऑप्शन भी आ जाएगी। तो सेशन एंड कब करना है, जब आपका सेशन की सारी एंट्री हो चुकी है उसके बाद ही एंड एंड करना है, ठीक है। एक बार सेशन एंड हो गया उसके बाद दोबारा ओपन नहीं होगा, है ना, बिना आपके सीसीपी हैंडलर की मदद से। तो ध्यान रखिए सबसे एंड में करना है सेशन एंड। तो आपके पास ये ऑन साइट रजिस्ट्रेशन और गार्डियन रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन खुल जाएगी, है ना। तो यहाँ पे शेड्यूल में अगर कोई होगा तो किसी ने प्री बुकिंग की है तो शेड्यूल में आ जाएगा। जब आपके पास शेड्यूल में आ गया उसको आप वेरीफाई करेंगे। फिर वैक्सीनेटिव में आप क्लिक करेंगे, किसी का भी सर्टिफिकेट आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने कोई मिस्टेक किया उसको रिजेक्ट किया तो रिजेक्टेड में आ जाएगा। और यहाँ मोबाइल नंबर सेलेक्ट करके मोबाइल नंबर डाल के भी आप सर्च कर सकते हैं। तो ये एक सिनेरियो आ जाता है आपके पास जहाँ पे mobile number, reference ID, Aadhaar card, driving, ठीक है, इसे नंबर जैसे सेलेक्ट कर लिया, मोबाइल डाल के मोबाइल नंबर डाल के आप सर्च जो है कर सकते हैं। उसके बाद आपने यहाँ पे क्लिक करना है ऑन साइट रजिस्ट्रेशन पे, ठीक है। जो हम पहले भी प्रोसेस सीख चुके हैं कि ऑन साइट रजिस्ट्रेशन आपने किसकी करनी है। जब भी आप ऑन साइट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे तो ये सिनेरियो आ जाएगा। ऑन साइट रजिस्ट्रेशन में क्लिक करोगे, मोबाइल नंबर डालना है, फुल नेम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है। जब नंबर आप डाल लोगे, अगर कोई बंदा ऑलरेडी रजिस्टर है जिसने vaccination कोविड की लगाई हुई है, तो वो नीचे आपके पास शो हो जाएगा एग्जिस्टिंग में। तो उसको आपने ऑन साइट रजिस्टर नहीं करना, फिर आपने मोबाइल नंबर डाल के सर्च करना है, फिर डायरेक्ट बेबी का नाम एंटर करना है। अगर बच्चे को टीका लगना है, अगर प्रेग्नेंट वुमेन को लगना है तो प्रेग्नेंट वुमेन की डिटेल ऑटोमेटिकली वो आ जाएगी। सबमिट करेंगे तो ओटीपी की ऑप्शन भी आएगी, ठीक है। आधार से लिंक है तो ओटीपी जाएगा और आपने ओटीपी डालना है। अगर आधार से लिंक नहीं है तो नीचे एरर आ जाएगा कि ये जो नंबर है वो दिस मोबाइल नंबर से लिंक है। वो लास्ट के चार डिजिट भी बताएगा कि वो किससे लिंक है। तो इस सिनेरियो में अगर उसके पास नंबर वो वाला है तो वो एंटर करके आप डिटेल डाल दीजिए, अगर नहीं है तो आप वोटर कार्ड से रजिस्टर कीजिए और स्किप ओटीपी भी आप कर सकते हैं। अगर आधार कार्ड और नंबर सेम है तो आप स्किप ओटीपी कर सकते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन डालने के बाद आपके पास ये आ जाएगा, रजिस्टर सक्सेसफुली हो जाएगा। फिर आपने ऐड vaccination पे क्लिक करना है। जब ऐसे क्लिक करोगे ऐड vaccination में तो नीचे लिखा जाएगा बेनिफिशियरी एडेड सक्सेसफुली। फिर आपको ये सिनेरियो दिखेगा, अगर बच्चे की कोई प्रीवियस रिकॉर्ड है, ठीक है, वो भी डालना पड़ता है। तो आपने जब ये सिनेरियो दिखेगा तो आप स्किप कर दीजिए और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कीजिए। जो हम प्रीवियस रिकॉर्ड है वो आगे डालेंगे, यहाँ पे डालोगे तो थोड़ी कन्फ्यूजन हो जाएगी ना, तो यहाँ से आप स्किप कीजिए। जब आपने ऐड किया तो शेड्यूल में एक शो हो जाएगा, बच्चा शेड्यूल में ऑटोमेटिकली आपके दिखना पड़ेगा। फिर आपने बच्चे के नाम पे क्लिक करनी है या राइट हैंड साइड पे प्लस का बटन हो, दिया होगा उस पर क्लिक करना है। उसके बाद कुछ ऐसा सिनेरियो आएगा, ठीक है। तो आपने क्या करना है, मैनुअल वेरिफिकेशन पे क्लिक करना है। जैसे मैनुअल वेरिफिकेशन पे आप क्लिक करोगे, ठीक है, उसके नीचे आपके पास ऑप्शन आ जाएगी कंटिन्यू की, तो आपने कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपके पास ये सिनेरियो आ जाएगा कि मेंबर वेरीफाइड सक्सेसफुली, फिर आपने कंटिन्यू पे क्लिक करना है।
फिर जब आप कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो ये है मेन पार्ट। यहाँ पे दो सिनेरियो हैं, ठीक है, एक है ये वाला प्रीवियस वाला और एक है करंट वाला। तो सबसे पहले काम आपने करना है प्रीवियस। अब देखो प्रोसेस क्या है, अगर नया बच्चा जब डिलीवरी होती है बच्चे की तो पहले WARD SISTER या STAFF NURSE उसकी एंट्री करेगी, उन्होंने एंट्री कर ली, ठीक है, तो वहीं से प्रोसेस शुरू हो गया। तो जब आपके पास बच्चा पहुंचेगा तो आपने मोबाइल नंबर डालना है, सीधे आपने जो वैक्सीन लगनी है उस पर क्लिक करना, ठीक है। अब अभी क्या सिनेरियो, नई नई ये सब कुछ शुरू हुआ है uwin का, तो आपको पहले जितने भी बच्चे के पास टीके लगे या प्रेग्नेंट वुमेन को टीके लगे हैं वो आपको पहले एंटर करने पड़ने हैं, तभी आप नेक्स्ट पे जा सकते हो। तो पहले आपको ध्यान रखना है प्रीवियस वेरीफिक प्रीवियस vaccination पे क्लिक करना है, और याद रखना प्रीवियस में कौन आएगा, जो आज टीका लगना है उस पर क्लिक मत करना, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी, है ना। जो प्रीवियस vaccination, जो आज से पहले जितने भी टीके लगेंगे उनकी डेट आएगी, है ना। जैसे ये सिनेरियो देख लो, हमने क्लिक किया हेपा बी पे, ठीक है, और उसकी डेट डाल दी। फिर हमने क्लिक किया ओ पी वी वन पे, टू पे, उनकी डेट डाल दी। फिर सेव कंटिन्यू पे क्लिक कर दिया। जैसे सेव कंटिन्यू पे क्लिक किया, आगे सिनेरियो आ जाएगा आपके पास, फिर वो सारा दिखाएगा कि प्रीवियस vaccination चेक कर लीजिए कि क्या आपने कुछ गलत तो नहीं भरी। अगर कोई भी डेट आपने गलत भरी तो करंट vaccination नहीं लगेगी। यहाँ पहुँचने तक आप एग्जिट कर सकते हो, ठीक है। अगर सबमिट कर दिया फिर प्रीवियस vaccination कभी चेंज नहीं होती, ये ध्यान रखना। एक भी डेट गलत हुई तो नेक्स्ट vaccination नहीं लगेगी। उसके बाद आपने जब प्रीवियस vaccination सबमिट कर दी, फिर ये सिनेरियो खुल जाएगा। अब आपने यहाँ पे करंट vaccination पे क्लिक करना है, ये दिख रहा है आपको लेफ्ट साइड पे करंट vaccination लिखा है, इस पे क्लिक करना है। और जो आज वैक्सीन लगनी है, ठीक है, वो आपने यहाँ पे भर देनी है। अब जैसे आपने नीचे क्लिक किया तो जो आज लगनी है वहाँ पे एलिजिबल लिखा होगा। एलिजिबल का मतलब जो पिछली ऐड हो चुकी है और आज ये वाली लगनी है, उनकी डेटें डाल के आपने सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फिर वैक्सीनेट मेंबर पे क्लिक करना है। वो चेक करने के बाद वैक्सीनेट मेंबर पे क्लिक कर दीजिएगा। जैसे आपने वैक्सीनेट कर दिया, यहाँ पे आपको मैसेज आ जाएगा वैक्सीनेटेड सक्सेसफुली। उसके बाद डाउनलोड अगर उसका कार्ड करना है तो डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट पे क्लिक करके आप कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। फिर जब आप डैशबोर्ड पे जाते हो, यहाँ पे लिखा जाता है कि आपने कितने जो है वैक्सीनेट किए, यहाँ पे लिखा जाता है जो भी टोटल आप वैक्सीनेट करोगे, ठीक है। वहाँ से भी आप डाउनलोड यहाँ से सर्टिफिकेट कर सकते हो, ठीक है। फिर उसके बाद लास्ट प्रोसेस एंड सेशन आपको दिख रहा है, ठीक है। जब आपका सेशन खत्म हो चुका है, दो बज गए, बच्चा कोई बचा नहीं है एंटर करने के लिए, ठीक है। जब अगर मान लो आपके पास बच्चे पेंडिंग एंटर करने के लिए, तो जब तक एंटर नहीं हो जाती तब तक एंड सेशन आपने नहीं करना है। अब बच्चे सारे एंटर हो गए तब आपने एंड सेशन पे क्लिक करना है, जरूर करना है ये जब भी आपका सेशन होगा। फिर वो पूछेगा are you sure to the end session, तो आपने येस करना है, तो बस ये एंड सेशन हो गया। तो ये था सारा प्रोसेस। तो सबसे पहले हमने सीखा एमओ इंचार्ज या सीसीपी हैंडलर कैसे एंट्री करेंगे। उन्होंने पहले क्या करना है, वैक्स सब सेंटर ऐड करना है। सब सेंटर ऐड करने के बाद सारी डिटेल भरनी है विलेज की। उसके बाद आपने सेशन साइट ऐड करनी है, पूरी विलेज की डिटेल भरनी है। उसके बाद आपने Vaccinator को ऐड करना है और राइट हैंड साइड पे तीन बिंदुओं पे क्लिक करके सेट एज डिफ़ॉल्ट पासवर्ड करना है ताकि वो लॉगिन कर सकें। फिर उसके बाद Vaccinator लॉगिन करेंगे। हाँ, और उन्होंने एम इंचार्ज सी सी पी ने हर बस ये काम कर दिया, उसके बाद हर तीन महीने के सेशन उनको क्रिएट करने ही पड़ेंगे, ठीक है। बस उनका प्रोसेस खत्म। Vaccinator क्या करेगा, उन्होंने सबसे पहले तो आशाएं ऐड करनी है जितनी भी आपकी पेंडिंग है। ऐड आशा पे जाके सारी आशाएं ऐड कर लेनी है, उनके विलेज ऐड कर देनी है, उनका सेशन साइट ऐड कर देनी है। फिर सेट एज डिफ़ॉल्ट तीन बिंदुओं पे क्लिक करके वहाँ पे सबमिट कर देना है। फिर उसके बाद आशा का लॉगिन भी करवा देना है ताकि आशा प्री रजिस्ट्रेशन कर सके, ठीक है। फिर उसके बाद Vaccinator खुद लॉगिन करेंगे, उन्होंने अपनी आईडी बनवानी है, जो हेल्थ रजिस्ट्रेशन आईडी होती है वो बना के उन्होंने कंटिन्यू करके लॉगिन कर लेना है और स्टार्ट सेशन पूरा प्रोसेस कंप्लीट करना है। स्टार्ट सेशन और वैक्सीनेट करने के बाद जो है एंड सेशन करके आपका जो प्रोसेस ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो ये थी फाइनल वीडियो जिसमें हमने अब डिलीवरी पॉइंट की भी बात कर दी हमने। डिलीवरी वाले जो जो भी हमारे साइट्स होती हैं डिलीवरी की, ठीक है, जैसे कि अगर हम बात जितने भी डिलीवरी पॉइंट होते हैं उन्होंने कुछ नहीं करना, जब उनका आईडी पासवर्ड बन गया, जब भी डिलीवरी हुई ऑन साइट उन्होंने डिलीवरी की रजिस्ट्रेशन करनी है, उनकी डिलीवरी टोटल डिलीवरी जो सेंड करते हैं और ये वाली मैच होनी चाहिए, ठीक है। तो ये प्रोसेस अब शुरू हो चुका है, ये आपको करना ही पड़ेगा। तो ये थी एक वीडियो में सारा निचोड़। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। जितने भी हमारे हेल्थ के बंदे हैं जिनको इस वीडियो की जरूरत है उन सभी के साथ शेयर करें, आशा के साथ भी शेयर करें। Thank you, बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, ठीक है। लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.